सभी प्यारे साथियों का MissionInstitute में स्वागत है। मेरे प्यारे साथियों, जैसे कि हम पूर्व की क्लास में शब्द को पढ़ चुके हैं, किसको पढ़ चुके हैं? शब्द को पढ़ चुके हैं। और आज का हमारा और आपका बिंदु जो होने जा रहा है वह बिंदु है समास। क्या है? समास। अब बात को समझिएगा, समास कहते किसे हैं, समास होता क्या है, या समास विग्रह क्या होता है, या समास का संक्षेपीकरण क्या होता है, ये सब हम बातों को समझेंगे। समास का अर्थ होता है संक्षेप करना। क्या करना? संक्षेप करना या संक्षेपीकरण करना। समास का अर्थ क्या होता है? संक्षेप करना या संक्षेपीकरण करना, ठीक है ना। यानी किसका संक्षेप करना, किसका संक्षेपीकरण करना, इस बात को हम समझते हैं। परिभाषा देखते हैं, परिभाषा कहती क्या है, इसे हम समझने का प्रयास करते हैं। दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक सार्थ, दो या दो से अधिक सार्थक शब्दों का, शब्दों का, दो या दो से अधिक सार्थक शब्दों का संक्षेप करना, संक्षेप करना ही समास कहलाता है, ही समास कहलाता है। क्या कहलाता है? समास कहलाता है। मेरी बात को समझिएगा, दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक सार्थक शब्दों को मिला देना ही, संक्षेप कर देना ही संक्षेपीकरण या संक्षेप कहलाता है। और उसी को हम क्या कहते हैं? समास कहते हैं। उसी को हम क्या कहते हैं? समास कहते हैं, ठीक है ना। क्या कहते हैं? समास कहते हैं। अब आप बात, बातों को समझिएगा। एक आपका होता है समासिक पद। क्या होता है? समासिक पद होता है। क्या होता है? समासिक पद होता है। और उसके बाद एक होता है विग्रह होता है। क्या होता है? विग्रह होता है। या कह सकते हैं, या कहते हैं समास विग्रह कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? समास विग्रह भी कह सकते हैं, समास विग्रह भी कह सकते हैं। एक होता है समासिक पद। जैसे हमने एक समासिक पद ले लिया, रसोई घर, रसोई घर। अब इसका जो विग्रह होगा, इसका जो समास विग्रह होगा वह क्या होगा? ये आपका हो गया रसोई घर, क्या हो गया आपका? समासिक पद हो गया। क्या हो गया? समासिक पद हो गया। और इसका जो विग्रह होगा रसोई के लिए घर, क्या होगा? रसोई के लिए, के लिए घर, क्या हो जाएगा? रसोई के लिए घर। अब बात को समझिएगा, ये आपका क्या है? पूर्व पद है। ये आपका क्या है? पूर्व पद है। और ये आपका क्या है? घर क्या है? उत्तर पद है। क्या है? उत्तर पद है।
यानी कि दो पदों को मिला देना ही, दो पदों को आपस में मिला देना ही, दो शब्दों को आपस में मिला देना ही क्या कहलाता है? संक्षेप कहलाता है या संक्षेपीकरण कहलाता है। और जब दो पद, यानी कि दोनों पद क्या हो? सार्थक हो। क्या हो? सार्थक हो। जब दो पद सार्थक होते हैं और दो पदों को आपस में मिला दिया जाता है, योग करवा दिया जाता है, क्या किया जाता है? मिला दिया जाता है, उसी को हम क्या कहते हैं? समास कहते हैं। क्या कहते हैं? समास कहते हैं, या उसी को हम क्या कहते हैं? समासिक पद कहते हैं। क्या कहते हैं? समासिक पद कहते हैं। और समास का अर्थ क्या होता है? आप लोग इसके पहले ही देख चुके हैं। समास का अर्थ क्या होता है? संक्षेप करना। क्या करना? संक्षेप करना, यानी कि पूर्व पद और उत्तर पद को मिला देना, संक्षेप कर देना, यानी कि मिलाने के बाद क्या करना? संक्षेप कर देना, वही क्या कहलाता है? आपका समास कहलाता है। और ये आपका पद क्या हो गया? संक्षेप हो गया है। इसी को हम क्या कहेंगे? समास कहेंगे। क्या कहेंगे? समास कहेंगे। और विग्रह आपका क्या होता है? आपके समक्ष है विग्रह, इसी को हम विग्रह कहते हैं और इसी को हम समास विग्रह भी कहते हैं। क्या कहते हैं? समास विग्रह भी कहते हैं। अब आपका प्रश्न आता है समास कितने प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से समास होते हैं और कैसे कैसे किन किन कंडीशनों में होते हैं। इसे हम समझने का प्रयास करते हैं। क्या करते हैं? इसे हम समझने का प्रयास करते हैं। बातों को समझिएगा, इधर देखिएगा। समास के प्रकार, समास के प्रकार, ठीक है ना। समास के प्रकार, समास कितने प्रकार के होते हैं? तो हिंदी में आपके समास, हिंदी में जो आपके समास होते हैं कितने होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं, ठीक है ना। हिंदी में कितने प्रकार के समास होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। और कौन कौन सा होता है उसे हम समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है ना। क्योंकि देखिए कहीं कहीं किताबों में आपको मिलेगा प्रधानता के आधार पर समास के भेद, प्रधानता के आधार पर, के आधार, के आधार पर समास के भेद, प्रधानता के आधार पर समास के भेद कितने होते हैं? चार होते हैं। कितने होते हैं? चार होते हैं, ठीक है ना। अब देखते हैं कौन कौन से होते हैं। पहला आपका आता है पूर्व पद प्रधान समास, पूर्व पद प्रधान समास, या कह सकते हैं पहला पद प्रधान समास, पूर्व पद प्रधान समास या पहला पद प्रधान समास। तो आपका जो पूर्व पद प्रधान समास होता है या पहला पद प्रधान समास होता है वह कौन सा समास होता है? अव्ययी भाव समास होता है। कौन सा होता है? अव्ययी भाव समास होता है। कौन समास होता है? अव्ययी भाव समास होता है। उसके बाद आपका आता है अगला समास। अगला आता है आपका उत्तर पद प्रधान समास।
उत्तर पद प्रधान समास। उत्तर पद प्रधान समास। अब उत्तर पद प्रधान किसका होता है? यानी कि उत्तर पद प्रधान किस समास के होते हैं? आपके तत्पुरुष समास के होते हैं। किसके होते हैं? तत्पुरुष समास के होते हैं। तत्पुरुष समास क्या होते हैं? तत्पुरुष समास के होते हैं। अब इसी तत्पुरुष समास के दो भेद होते हैं। तत्पुरुष समास कितने भेद होते हैं? दो भेद होते हैं। कर्मधारय समास, कर्मधारय समास, कर्मधारय समास, और आपका आता है द्विगु समास। क्या आता है? द्विगु समास आता है। क्या आता है? द्विगु समास आता है। ठीक है ना? यानी कि पूर्व पद प्रधान समास कौन सा होता है? अव्ययीभाव समास होता है। और उत्तर पद प्रधान कौन सा समास होता है? तत्पुरुष समास होता है। और तत्पुरुष समास के दो भेद होते हैं और इसके कारक के आधार पे छह भेद होते हैं। कारक के आधार पर कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। और इसके कुछ उपभेद भी होते हैं, उसे भी हम पढ़ेंगे। जैसे नए तत्पुरुष समास हो गया, अलुप्त तत्पुरुष समास हो गया ना, कुछ उपभेद होते हैं और कारक के आधार पर छह भेद होते हैं और साधारण रूप से दो भेद होते हैं, यानी कर्मधारय समास, द्विगु समास होते हैं। ठीक है ना? उसके बाद आपका अगला आता है दोनों पद प्रधान समास। क्या आता है? दोनों पद प्रधान समास, प्रधान समास। अब इधर देखिएगा दोनों पद प्रधान कौन से होते हैं, कौन से समास होते हैं? आपका द्वंद्व समास जो होता है, क्या होता है? द्वंद्व समास जो होता है, इसके दोनों पद प्रधान होते हैं, यानी कि आपके पूर्व के पद भी प्रधान होते हैं और उत्तर पद भी प्रधान होते हैं। क्योंकि समास में दो पद प्रधान होते हैं, इसके पहले हमने देखा ही है, क्योंकि दो पद प्रधान होते हैं, इसके पहले हमने देखा है कौन कौन से पद होते हैं। ये आपका क्या है, यहाँ बात को समझिएगा, ये आपका पूर्व पद है, क्या है? पूर्व पद है। ये आपका क्या है? उत्तर पद है। और जिसमें पूर्व पद प्रधान समास होता है वो कौन सा समास होता है? अव्ययीभाव समास होता है। और जिसमें उत्तर पद प्रधान समास होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? तत्पुरुष समास कहते हैं। क्या कहते हैं? तत्पुरुष समास कहते हैं। और कुछ ऐसे समास होते हैं जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं। क्या होते हैं? दोनों पद प्रधान होते हैं। वह समास कौन सा होता है जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं? वह समास कौन सा होता है जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं? ठीक है ना, इधर देखिएगा, वह समास कौन सा होता है जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं? तो दोनों पद किसमें प्रधान होते हैं? द्वंद्व समास में दोनों पद क्या होते हैं? आपके प्रधान होते हैं, द्वंद्व समास। ठीक है ना। अगला आपका आता है अन्य पद प्रधान समास। अन्य पद प्रधान समास, अन्य पद प्रधान समास। अन्य पद प्रधान समास कौन सा होता है? आपका बहुव्रीहि समास होता है। क्या होता है? बहुव्रीहि समास होता है। ठीक है ना।
अन्य पद प्रधान समास कौन सा होता है? बहुव्रीहि समास होता है। यानी कि अन्य पद प्रधान समास का मतलब होता है, ना तो इसका पूर्व का पद प्रधान होता है, ना तो इसका पूर्व का पद प्रधान होता है, ना तो उत्तर पद प्रधान होता है। यानी कि अन्य की प्रधानता होती है, तीसरे की प्रधानता होती है, उसे हम क्या कहते हैं? बहुव्रीहि समास कहते हैं। क्या कहते हैं? बहुव्रीहि समास कहते हैं। इसी के आधार पर आपके समास के कितने भेद होते हैं? चार भेद होते हैं। समास के कितने भेद होते हैं? चार भेद होते हैं। और कौन कौन से होते हैं? अव्ययीभाव समास होता है आपका, तत्पुरुष समास आपका होता है, द्वंद्व समास आपका होता है, बहुव्रीहि समास होता है। और इन समासों में आप अगर देखेंगे तो आपका जो तत्पुरुष समास होता है, इसके दो भेद होते हैं। कौन कौन से? कर्मधारय समास होता है, द्विगु समास होता है। कौन कौन से होते हैं? कर्मधारय समास होता है और आपका द्विगु समास होता है। अब यहाँ पे अगर कारक के आधार पर देखेंगे, कारक के आधार पर अगर देखने का प्रयास करेंगे तो कारक के आधार पर तत्पुरुष समास के कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। कारक के आधार पर तत्पुरुष समास के कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। किसके आधार पे? कारक के आधार पे। कारक के आधार पर, आधार पर, किसके आधार पर? कारक के आधार पर। और इसके बाद देखिएगा, अगर तत्पुरुष समास के आप देखेंगे कुछ उपभेद भी होते हैं। क्या होते हैं? उपभेद भी होते हैं। उसके बाद हम उपभेद को भी पढ़ने का प्रयास करेंगे और कारक के आधार पर कौन कौन से समास होते हैं, कैसे होते हैं, ये भी पढ़ने का हम प्रयास करेंगे। ठीक है ना? चलिए यहाँ तक बातें अगर समझ में आ चुकी होंगी तो शॉर्ट स्क्रीन बना लीजिए आप लोग। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे देखिएगा, इधर देखिएगा, आपका क्या है? अव्ययीभाव समास है। कौन सा समास है? जो पहला समास हमने बताया है, पहला समास कौन सा? अव्ययीभाव समास है। अब यहाँ समझने का प्रयास करिएगा। इधर देखिएगा, परिभाषा क्या है आपका? अव्ययीभाव समास। कौन समास है? अव्ययीभाव समास है। इधर समझने का प्रयास करिएगा। अव्ययीभाव समास कहता क्या क्या है? जिसका प्रथम पद या पूर्व पद क्या हो, क्या हो, अर्थात जिसमें प्रधानता हो या प्रथम पद क्या हो, अव्यय हो। क्या हो? अव्यय हो। फिर से समझिएगा, जिसका पूर्व का पद क्या हो, पूर्व पद क्या हो, प्रधान हो। क्या हो? प्रधान हो। या पूर्व पद क्या हो, आपका अव्यय हो। क्या हो? अव्यय हो। उसे हम क्या कहते हैं? अव्ययीभाव समास कहते हैं। कौन समास कहते हैं? अव्ययीभाव समास कहते हैं। क्या कौन समास कहते हैं? अव्ययीभाव समास कहते हैं। यानी कि जिस समास का पूर्व पद क्या हो, अव्यय हो, जिस समास का पूर्व पद क्या हो, प्रधान हो, उसे हम क्या कहते हैं? अव्ययीभाव समास कहते हैं। क्या कहते हैं? अव्ययीभाव समास कहते हैं। फिर से ध्यान से सुनिएगा, उसे छोड़ दीजिएगा, फिर से समझिएगा बात को। जिस समास का पूर्व पद प्रधान हो या जिस समास का पूर्व पद क्या हो, अव्यय हो, उसे हम अव्ययीभाव समास कहते हैं। कौन समास कहते हैं? अव्ययीभाव समास कहते हैं। जैसे हमने कहा, यहां समझिएगा, जैसे हमने कहा रातों रात। क्या कहा? रातों रात, यानी कि रात ही रात, रात ही रात में, ठीक है ना। जैसे हमने कहा आजन्म। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे अव्ययीभाव समास में या तो पूर्व पद का जो पूर्व पद होगा, क्या होगा? पूर्व पद होगा, उपसर्गवाची भी आते हैं। क्या आते हैं? उपसर्गवाची भी आते हैं। कौन से आते हैं? उपसर्गवाची भी आते हैं। तो यहाँ पे समझने का प्रयास करिएगा। जैसे आप देखिएगा आजन्म, आजन्म में क्या है? जन्म आपका मूल शब्द है और आ आपका क्या है? उपसर्ग लगा हुआ है। इसका विग्रह क्या होगा? जन्म तक या जन्म से लेकर के, जन्म तक या जन्म से लेकर के। उसके बाद आपका आता है प्रतिदिन। और प्रतिदिन में प्रति उपसर्ग लगा हुआ है, दिन आपका मूल शब्द है। प्रति क्या लगा हुआ? उपसर्ग लगा हुआ है और दिन आपका मूल शब्द है। इसका विग्रह क्या होगा? दिन दिन या प्रत्येक दिन, दिन दिन या प्रत्येक दिन। अगला शब्द आता है यथाशक्ति। यथाशक्ति में यथा आपका क्या है? अव्यय है। यथा आपका क्या है? अव्यय है। शक्ति आपका मूल शब्द है और ये क्या हो जाएगा आपका? शक्ति के अनुसार। क्या हो जाएगा? शक्ति के अनुसार हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शक्ति के अनुसार हो जाएगा। जैसे यहाँ देखिएगा आपका शब्द आ गया है, आपका शब्द आ गया है, ठीक है ना, भरपेट। क्या आ गया? भरपेट में। भर क्या है आपका? अव्यय है। भर क्या है? अव्यय है। और पेट भर क्या है आपका? समास विग्रह है। क्या है? सामासिक विग्रह है या समास का क्या है? विग्रह है। जैसे हमने कहा हाथों हाथ, हाथों हाथ, हाथों हाथ क्या है आपका? हाथ ही हाथ में, हाथ ही हाथ में। अब यहाँ पे ध्यान से बात को मेरी समझिएगा। जो आपके समानतावाचक चिन्ह शब्द आते हैं, जैसे कहने वाला समानतावाचक का मतलब होता है जैसे दिनों दिन, रातों रात, पल पल, समझ पा रहे ना? इसमें कौन सा समास होता है? अव्ययीभाव समास होता है। और जो उपसर्गवाची शब्द होते हैं उसमें भी क्या होता है? अव्ययीभाव समास होता है। जैसे हमने कहा आजीवन, हमने कह दिया आजीवन। आजीवन में क्या अव्ययीभाव समास है? और आजीवन में आप देखिएगा आ उपसर्ग लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? आ उपसर्ग लगा हुआ है। जैसे हमने कहा रातों रात दिनों दिन, जैसे हमने कहा दिनों दिन, या हम कह दे दिन दिन, क्या कह दें? दिन दिन कह दें, तो यानी कि दिनों दिन और दिन दिन में क्या है आपका? अव्ययीभाव समास है। यानी कि जब किसी शब्द की पुनरावृत्ति हो, किसी शब्द की क्या हो? पुनरावृत्ति हो, और दोनों पद, दोनों पद क्या हो? समान हो, दोनों पद क्या हो? समान हो, तो वहां भी कौन सा समास होता है? अव्ययीभाव समास होता है। कौन समास होता है? अव्ययीभाव समास होता है। जैसे यथाक्रम हो गया, क्या हो गया? यथाक्रम हो गया। अब यहाँ क्रम आपका मूल शब्द है, यथा क्या लगा हुआ है? यथा आपका उपसर्ग लगा हुआ है। तो इसमें कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास है। कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास है। ठीक है, मेरी बातों को उम्मीद है आप समझ चुके होंगे। जैसे हमने कहा बातों बात, बातों बात, अब बातों बात में कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास है। कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास है। यानी कि जब दोनों पद क्या आए, दोनों पद क्या है? समानतावाची हो। कैसे हो? पुनरावृत्ति हो। और जब पदों की पुनरावृत्ति होती है तो वहां भी कौन सा समास होता है? अव्ययीभाव समास होता है। या पहला पद क्या हो? उपसर्गवाची हो। क्या हो? उपसर्गवाची हो। जैसे हमने कहा प्रत्येक, हमने क्या कह दिया? प्रत्येक। यहां देखिएगा हमने कह दिया हमने कह दिया आपके सामने, क्या कह दिया? प्रत्येक प्रत्येक प्रत्येक। यहाँ देखिएगा प्रति उपसर्ग है और एक आपका क्या है? मूल शब्द है। अब यहाँ पे प्रति उपसर्ग है, एक आपका मूल शब्द है, तो यहाँ प्रति उपसर्ग लगा हुआ है, यह कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास है। कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास है। जैसे हमने कह दिया पल पल, क्या कह दिया? पल पल। अब कुछ लोग योजक चिन्ह देख करके, ये योजक चिन्ह देख करके क्या मार देते हैं आपका? द्वंद्व समास मार देते हैं, जबकि ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। जहां शब्दों की पुनरावृत्ति होती है और पूर्व पद में वही शब्द हो, उत्तर पद में भी वही शब्द हो, वहां भी अव्ययीभाव समास होता है। कौन समास होता है? अव्ययीभाव समास होता है। जैसे हमने कहा दिन दिन, दिन दिन, रात रात, क्या कह दिया? रात रात, यहां भी अव्ययीभाव समास है। या दिनों दिन, या कह दीजिए दिनों दिन कह दीजिए, रातों रात कह दीजिए, ठीक है ना, पल पल कह दीजिए, प्रत्येक कह दीजिए, ठीक है ना, ठीक है, जैसे आजीवन कह दीजिए, ये सब क्या है? अव्ययीभाव समास है। कैसे समास है? अव्ययीभाव समास है। फिर से ध्यान सुनिएगा, पहला पद क्या हो? अव्यय हो, तब अव्ययीभाव समास होगा। पहला पद क्या हो? उपसर्गवाची हो, तब भी अव्ययीभाव समास होगा। क्या होगा? अव्ययीभाव समास होगा। और उसके बाद अगर समानतावाची शब्द हो, यानी शब्दों क्या हो? पुनरावृत्ति हो, क्या हो? दोहराव हो, पूर्व पद में भी वही शब्द हो, उत्तर पद में भी वही शब्द हो, तो वहां भी अव्ययीभाव समास होता है। कौन समास होता है? अव्ययीभाव समास होता है। उम्मीद है इतनी बातें आप समझ चुके होंगे। और अव्ययीभाव समास में हमने बताया है पूर्व पद या तो अव्यय होगा या तो पूर्व पद क्या होगा? प्रधान होगा। और जहां भी पूर्व पद अव्यय या पूर्व पद प्रधान होता है वहां कौन सा समास होता है? अव्ययीभाव समास होता है। कौन समास होता है? अव्ययीभाव समास होता है। आइए फिर आगे चलने का प्रयास करते हैं, आगे देखने का प्रयास करते हैं। इधर देखिएगा, आगे दिया हुआ है, आगे आपको कुछ शब्द दिया हुआ है, देखिएगा। जैसे हमने कहा यथासंभव, क्या कह दिया? यथासंभव। अब यहाँ पे देखिएगा यथासंभव में यथा क्या है आपका? यथा क्या है आपका? अव्यय शब्द है। यथा क्या है? अव्यय शब्द है, यानी संभव के अनुसार। क्या हो? संभव के अनुसार, यानी संभावना के अनुसार, ठीक है ना। यथाविधि क्या हो गया? यथाविधि। यथाविधि में कौन समास है? अव्ययीभाव समास है। यथा आपका अव्यय है और विधि आपका मूल शब्द है, विधि के अनुसार, ठीक है ना। जैसे प्रत्यक्ष क्या होता है? प्रत्यक्ष, प्रति प्लस अक्ष क्या हो जाता है? प्रति प्लस अक्ष, ठीक है ना। प्रत्यक्ष में क्या हो जाएगा? प्रति प्लस अक्ष, यानी कि अक्ष के प्रति, यानी कि आंखों के सामने या आगे, आंखों के सामने या आगे। अब यहाँ पे देखिएगा प्रति उपसर्ग लगा हुआ, अच्छा आपका मूल शब्द है, और आप हमने पहले ही बताया है, जब आप देख लीजिएगा उपसर्गवाची शब्द होंगे तो वहां भी कौन सा समास होगा? अव्ययीभाव ही समास होगा। जैसे हमने प्रत्येक बताया, क्या बताया है? प्रत्येक बताया। प्रत्येक में प्रति प्लस एक हो जाएगा, प्रति प्लस एक हो जाएगा। यहाँ भी अव्ययी समास, अव्ययीभाव समास है, यानी कि एक एक या हर एक, एक एक या हर एक क्या हो जाएगा आपका? समास विग्रह हो जाएगा। जैसे निर्विवाद, निर्विवाद में नि उपसर्ग है और विवाद आपका मूल शब्द है। विवाद क्या है? आपका मूल शब्द है। अब यहाँ पे देखिएगा क्या हो जाएगा, बिना विवाद के। निर्विवाद का मतलब होता है कोई निपटारा हमने बिना विवाद के कर लिया। क्या कर लिया? कोई निपटारा मैंने बिना विवाद के कर लिया, कोई समस्या नहीं हुई, तो उसे हम क्या कहते हैं? निर्विवाद कहते हैं और निर्विकार कहते हैं। क्या कहते हैं? निर्विकार कहते हैं, बिना विकार के, यानी कि कोई खोट नहीं है, ठीक है ना, कोई कमी नहीं है, कोई कमी नहीं है। तो वहां भी कौन सा समास होता है? अव्ययीभाव समास होता है। कौन सा समास होता है? अव्ययीभाव समास होता है। उम्मीद इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ चुकी होंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे देखते हैं। आगे देखिएगा, बातों को समझिएगा, आगे इधर देखिएगा। जैसे अभी हमने पहले ही बताया यथा कर्म में अव्ययीभाव समास होता है, इसके पहले हमने बता दिया कर्म के अनुसार, किसके अनुसार? कर्म के, कर्म के अनुसार, ठीक है ना। यथा रुचि, यथा क्या है आपका अव्यय है, यथा क्या है आपका अव्यय है, यथा आपका अव्यय है, यानी कि रुचि के अनुसार, ठीक है। अभूतपूर्व क्या होता है? अभूतपूर्व यानी कि जो पूर्व नहीं भूत है या जो पहले नहीं हुआ है, क्या है? अभूतपूर्व, ठीक है ना। यथा समय यानी समय के अनुसार हो जाता है। यथोचित यानी कि यथा आपका उपसर्ग है, क्या है? यथा आपका अव्यय है, क्या है? अव्यय है यथा आपका, और उचित क्या है? आपका मूल शब्द है, यानी जैसा उचित हो वैसा, ठीक है ना। सरासर, ठीक है, क्या हो जाता है? सरासर में क्या हो जाता है? एक दम से, ठीक है ना। सरासर क्या होता है? एकदम से कोई काम कर दीजिए अचानक से, उसे कहते हैं सरासर। जैसे आमरण, आमरण में आपका आ क्या है? उपसर्ग है, और मरण आपका मूल शब्द है, यानी कि मरण तक, ठीक है ना। आमरण का मतलब होता है मरण तक, ठीक है ना। आगे देखते हैं, इन सब में क्या है आपका? अव्ययीभाव समास है। कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास है। आगे समझते हैं बात को। अब आगे देखिएगा, जैसे आपका आ जाता है उपकूल, कूल के समीप, यानी कि उप आपका उपसर्ग है और कूल आपका क्या है? मूल शब्द है। कूल आपका क्या है? मूल शब्द है। उसी को हम क्या कहते हैं? कूल के समीप। क्या कहते हैं? कूल के समीप कहते हैं। व्यर्थ आपका है, व्यर्थ में बिना अर्थ का क्या हो जाता है आपका? बी उपसर्ग है, क्या है? बी उपसर्ग है, और अर्थ आपका, अर्थ क्या है? मूल शब्द है। व्यर्थ में भी उपसर्ग है, अर्थ क्या है आपका? मूल शब्द है। अर्थ के अनुसार हो जाता है। प्रत्यंग, प्रति उपसर्ग है, क्या है? प्रति उपसर्ग है प्लस अंग आपका मूल शब्द है, यानी कि प्रति क्या अंग, प्रति अंग क्या होता है? प्रति अंग, यानी कि अंग अंग में, क्या कहते हैं? अंग अंग में, ठीक है ना। यहाँ भी क्या हो जाता है? अब वही भाव समास हो जाता है। अधोपतन क्या होता है? अधोपतन कर लीजिएगा, अधोपतन, अधोपतन में आपका जो है यहाँ भी उपसर्गवाची है, आदि के अंत तक, ठीक है, आदि के अंत तक हो जाता है, विग्रह हो जाता है। लावारिस में कौन सा समास है? बिना वारिस के। लावारिस में कौन सा समास है? ये सब इंपॉर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण है। अधोपतन हो गया, लावारिस हो गया, धड़ाधड़ हो गया, ठीक है ना, ठीक है। धड़ाधड़ का मतलब होता है जल्दी से कोई काम क्या करिए, जल्दी फटाफट कर लीजिए, क्या करिए? जल्दी से कर लीजिए, फटाफट कर लीजिए। यहाँ भी लावारिस में आपका क्या है? अव्ययीभाव समास है। धड़ाधड़ में क्या है आपका? अव्ययीभाव समास है। अधोपतन में क्या है? अव्ययीभाव समास है। प्रत्यंग में क्या है? अव्ययीभाव समास है। यथा यथार्थ में क्या है? अव्ययीभाव समास है। व्यर्थ में क्या है? अव्ययीभाव समास है। और इसके एक तरफ क्या दिए गए हैं? आपके विग्रह दिए गए। क्या दिए गए हैं? विग्रह दिए गए हैं। आइए फिर आगे देखते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा, जैसे हमने कहा आपदा मस्तक, आपदा मस्तक में भी क्या है? अव्ययीभाव समास है। आपदा मस्तक में भी क्या है? अव्ययीभाव समास है। कौन समास है? यानी कि आपका एक तरफ क्या दिया गया है? यानी पैर से मस्तक तक। आपदा मस्तक मतलब होता है पैर से मस्तक तक ना, दिनों दिन हमने बता ही दिया, यानी दिन ही दिन में, ठीक ना। प्रत्युपकार, यहाँ प्रति प्लस उपकार हो जाएगा, प्रत्युपकार यानी प्रति प्लस उपकार हो जाएगा, यानी प्रति क्या है आपका? उपसर्ग है। प्रति क्या है आपका? उपसर्ग है, यानी उपकार के प्रति क्या हो जाएगा? उपकार के प्रति हो जाएगा। यहाँ भी कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास है, ठीक है ना। उसके बाद देखिए प्रत्याशा, प्रति प्लस आशा, प्रति प्लस आशा, प्रत्याशा यानी प्रति प्लस आशा, प्रति आपका क्या उपसर्ग है? आशा के बदले आशा। प्रत्याशा मतलब क्या होता है? आशा के बदले आशा। जैसे आप किसी को दो चार हजार उधार दे दीजिए और अपेक्षा करिए आज हम दे रहे हैं तो कल हमको वापस हमारा तो मिलेगा मिलेगा। और प्रति क्या होता है कि अगर मान लीजिए हमें आवश्यकता पड़ गई तो उस व्यक्ति से, उस विद्यार्थीगण से हम फिर अपनी आवश्यकताएं पूर्ण कर सकते हैं, यानी फिर हम उससे कुछ कर्ज ले सकते हैं। वही होता है प्रत्याशा कि ना, आशा के बदले क्या की जाती है भैया? आशा की जाती है। आशा के बदले क्या किया जाता है? आशा की जाती है। यथा साध्य होता है, यथा आपका क्या है? अव्यय शब्द है। लावारिस इसे पढ़ ही चुके हैं, धड़ा धड़ा आप पढ़ ही चुके हैं ना, ठीक है ना। आगे देखिएगा, आगे देखिएगा, अब तत्पुरुष समास हम पढ़ने का प्रयास करेंगे, ठीक है ना। क्या करेंगे? तत्पुरुष समास पढ़ने का प्रयास करेंगे। इधर देखिएगा, थोड़ा तत्पुरुष समास को हम देखते हैं। किसे देखते हैं? तत्पुरुष समास को। हाँ, आपका आता है तत्पुरुष समास, तत्पुरुष तत्पुरुष समास क्या आता है? तत्पुरुष समास, ठीक ना। तत्पुरुष समास कहते किसे हैं? जिस समास में, जिस समास में, जिस समास में, जिस समास में उत्तर पद, उत्तर पद प्रधान हो, प्रधान हो, वहां, वहां क्या होता है? तत्पुरुष समास होता है। क्या होता है? तत्पुरुष समास होता है। कौन समास होता है? तत्पुरुष समास होता है। तत्पुरुष समास होता है। क्या होता है? तत्पुरुष समास होता है। कौन समास होता है? तत्पुरुष समास होता है। जिस समास में उत्तर पद प्रधान हो वहां कौन समास होता है? तत्पुरुष समास होता है। अब यहाँ पे देखिएगा, तत्पुरुष समास के दो भेद होते हैं। तत्पुरुष समास कितने भेद होते हैं?
तत्पुरुष समास के कितने भेद होते हैं? दो भेद होते हैं। कौन कौन से होते हैं इसे हम देखने का प्रयास करते हैं। दो भेद आपके होते हैं, कर्मधारय समास, कर्मधारय समास, कर्मधारय समास, और आपका आता है द्विगु समास। क्या आता है? द्विगु समास। कर्मधारय समास और आपका आता है द्विगु समास आता है ना। तत्पुरुष समास के दो भेद होते हैं, कर्मधारय समास और द्विगु समास आता है। क्या आता है? द्विगु समास आता है। लेकिन तत्पुरुष समास के जो कारक के आधार पर भेद आते हैं, कारक के आधार पर भेद, कारक के आधार पर तत्पुरुष समास के भेद, तत्पुरुष समास के भेद, ठीक है ना। कारक के आधार पर तत्पुरुष समास कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं, ठीक है ना। कारक के आधार पर तत्पुरुष समास कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। और कौन कौन से वे भेद होते हैं उसे हम समझने का प्रयास करते हैं। देखिए कारक कितने प्रकार के होते हैं? आठ प्रकार के होते हैं। कारक कितने प्रकार के होते हैं? आठ प्रकार के होते हैं। उन आठों प्रकार में, ठीक है, कारक के उन आठों प्रकार में दो प्रकार छोड़ करके, दो प्रकार छोड़ करके हर जगह कौन सा समास होता है? तत्पुरुष समास होता है, ठीक है ना। कौन कौन से प्रकार उसे समझने का प्रयास करते हैं या किसको किसको छोड़ना है। जैसे आपका आ जाता है पहला कर्ता कारक, कौन सा आ जाता है? कर्ता कारक। दूसरा आपका आ जाता है कर्म कारक, और तीसरा आपका आ जाता है करण कारक, और चौथा आपका आ जाता है संप्रदान कारक। क्या आ जाता है? संप्रदान कारक। और पांचवा आपका आ जाता है अपादान कारक। क्या आ जाता है? अपादान कारक। क्या आ जाता है? अपादान कारक। और छठवां आपका आ जाता है अपादान के बाद क्या आ जाता है? संबंध कारक। क्या आ जाता है? संबंध कारक आ जाता है। और सातवां आपका आ जाता है अधिकरण कारक। क्या आ जाता है? अधिकरण कारक। क्या आ जाता है? अधिकरण कारक। आठवां आपका आ जाता है संबोधन कारक। क्या आ जाता है? संबोधन कारक। क्या आ जाता है? संबोधन कारक आ जाता है। अब समझने का प्रयास करिएगा, संबोधन कारक आ जाता है। अब यहाँ पे देखिएगा जो आपके तत्पुरुष समास के कितने भेद होते हैं? कारक के आधार पे छह भेद होते हैं, यानी कि दो नहीं होंगे। और वही कौन कौन से दो नहीं होंगे? तो आपका जो कर्ता कारक होता है यह तत्पुरुष समास में नहीं होता है, और संबोधन कारक जो होता है यह भी तत्पुरुष समास में नहीं होता है। यानी होते कौन कौन से हैं? आपका कर्म तत्पुरुष होता है, करण तत्पुरुष होता है, संप्रदान तत्पुरुष होता है, अपादान तत्पुरुष होता है, और आपका संबंध तत्पुरुष समास होता है, अधिकरण तत्पुरुष समास होता है, ठीक है ना। जबकि संबोधन और कारक में कर्ता कारक नहीं आता, संबोधन और कर्ता नहीं आता। कौन? संबोधन और कर्ता आपके नहीं आते, ठीक है ना। संबोधन और कर्ता क्या करते हैं? वो नहीं आते हैं। यानी कि आते कौन कौन से हैं? जैसे कि आपका कर्ण तत्पुरुष समास हो जाएगा, कर्म तत्पुरुष समास हो जाएगा ना, ठीक है, इसे बात को समझने का प्रयास करते हैं। तो जो आपका पहला आएगा वह पहला कौन सा आएगा? कर्म तत्पुरुष समास। क्या आएगा? कर्म तत्पुरुष समास आता है। कौन सा आता है? कर्म तत्पुरुष समास आता है। उसके बाद दूसरा आपका जो आता है करण तत्पुरुष समास आता है। करण तत्पुरुष समास आता है, ठीक है ना। और तीसरा आपका जो आता है संप्रदान तत्पुरुष समास आता है। कौन सा आता है? संप्रदान तत्पुरुष समास आता है। और चौथा जो आपका आता है अपादान तत्पुरुष समास आता है। कौन सा आता है? अपादान तत्पुरुष समास आता है। उसके बाद आपका जो छठवां आता है यानी पांचवा आता है वह संबंध तत्पुरुष समास आता है। कौन सा आता है? संबंध तत्पुरुष समास आता है। संबंध तत्पुरुष समास आ जाता है। और उसके बाद जो आपका आखिरी आता है वह अधिकरण तत्पुरुष समास आ जाता है। अधिकरण तत्पुरुष समास आ जाता है। क्या होता है? अधिकरण तत्पुरुष समास आता है, यानी कि कर्ता को छोड़कर संबोधन को छोड़कर, कर्ता और संबोधन को छोड़ करके वह जो कारक के भेद होते हैं वह क्या कहलाते हैं? तत्पुरुष समास के भेद कहलाते हैं। कर्ता और संबोधन को छोड़ करके, यानी कि आपका कर्म तत्पुरुष समास हो जाएगा, कर्ण तत्पुरुष समास हो जाएगा, संप्रदान तत्पुरुष समास हो जाएगा, अपादान तत्पुरुष समास हो जाएगा, संबंध तत्पुरुष समास हो जाएगा और अधिकरण तत्पुरुष समास हो जाएगा। इसी के आधार पे हम कहते हैं कारक के आधार पर समास के कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। और वैसे साधारणतः कितने होते हैं? दो होते हैं, कर्म तत्पुरुष समास और द्विगु तत्पुरुष समास, ठीक है ना। कर्म, अरे सॉरी, कर्म, कर्मधारय समास और द्विगु समास, ठीक है ना। कर्मधारय समास और द्विगु समास आते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा, बात को समझिएगा, क्रम से कर लीजिएगा इच्छा आपकी है, ठीक है ना। क्या कर लीजिए? क्रम से कर लीजिए। अब यहाँ पे आपका आ जाएगा वन टू थ्री फोर, यहाँ पे फाइव सिक्स आ जाएगा, फाइव और सिक्स आ जाएगा, ठीक है ना। उम्मीद इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ चुकी होगी, ठीक है। चलिए शॉर्ट स्क्रीन बना लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा, बात को समझिएगा। देखिएगा आपका है तत्पुरुष समास। क्या है? तत्पुरुष समास। इसके पहले मैंने समझा दिया है, जिस समास का अंतिम पद अर्थात उत्तर पद प्रधान हो उसे हम तत्पुरुष समास कहते हैं। क्या कहते हैं? तत्पुरुष समास कहते हैं। यानी कि जिस समास का उत्तर पद या अंतिम पद प्रधान होता है उसे हम कौन सा समास कहते हैं? तत्पुरुष समास कहते हैं। इस समास में प्रथम पद, इस समास में क्या होता है? प्रथम पद विशेषण, जबकि दूसरा पद विशेष के रूप में प्रयुक्त होता है, ठीक है ना। चूंकि दूसरा पद विशेष से होता है इसीलिए तत्पुरुष समास में दूसरा पद प्रधान होता है। दूसरा पद क्या होता है? प्रधान होता है। कारक के अनुसार तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। इसके पहले हमने चर्चा कर दिया है, यानी कि अब कौन कौन से होते हैं उसे देखने का प्रयास करिएगा। यानी कि जो पहला आपका आता है कर्म तत्पुरुष समास आता है। क्या आता है? कर्म तत्पुरुष समास आता है।
और दूसरा आपका जो आता है वह आता है करण तत्पुरुष समास। क्या आता है? करण तत्पुरुष समास आता है। और तीसरा जो आता है संप्रदान तत्पुरुष समास आता है। क्या आता है? संप्रदान तत्पुरुष समास आता है। और चौथा जो आपका आता है अपादान तत्पुरुष समास आता है। क्या आता है? अपादान तत्पुरुष समास आता है। और पांचवा जो आता है आपका संबंध तत्पुरुष समास आता है। क्या आता है? संबंध तत्पुरुष समास आता है। और छठवां जो आपका आता है अधिकरण तत्पुरुष समास आता है। क्या आता है? अधिकरण तत्पुरुष समास आता है। अब कर्म तत्पुरुष समास के जो चिन्ह होते हैं या कारक चिन्ह होते हैं, क्या होते हैं? को होते हैं। कर्म को करण से या के द्वारा होता है, संप्रदान के लिए होता है, को का प्रयोग नहीं होता, के लिए होता है। अपादान किसका प्रयोग होता है? अपादान में से का प्रयोग होता है, अलगाव होने के भाव में या तुलना होने के भाव में, अलगाव होने के भाव में या तुलना होने के भाव में। और संबंध तत्पुरुष समास कहाँ होता है? का, की, के होता है, ठीक है ना। अधिकरण तत्पुरुष समास में और पर होता है। क्या होता है? में और पर होता है। उम्मीद इतनी बातें आपको समझ में आ चुकी होंगी। शॉर्ट स्क्रीन बना लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं क्या, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब आगे समझने का प्रयास करिएगा। यहां देखिएगा, पहला आपका आ चुका है कर्म तत्पुरुष समास। कौन सा आ चुका है? कर्म तत्पुरुष समास। अब इसे देखते हैं, कर्म के कारक चिन्ह को के लोप, देखिएगा फिर से सुनिएगा, कर्म के कारक चिन्ह को के लोप से बनने वाला समास कर्म तत्पुरुष समास कहलाता है। यानी कि बात को समझिएगा, जब आप विग्रह करेंगे कर्म तत्पुरुष समास के क्या करेंगे? विग्रह, कर्म तत्पुरुष समास के, कर्म तत्पुरुष समास के क्या करेंगे? विग्रह करेंगे। तो विग्रह करने के बाद, विग्रह करने के बाद क्या आ जाएगा? कर्म तत्पुरुष समास का क्या आ जाएगा? कारक चिन्ह आ जाएगा। क्या आ जाएगा? कारक चिन्ह आ जाएगा। और इस कारक चिन्ह का जब लोप हो जाता है, इस कारक चिन्ह का क्या हो जाता है? जब लोप हो जाता है तो क्या हो जाता है? क्या हो जाता है? क्या हो जाता है? तो वह क्या हो जाता है भैया? संक्षेपीकरण हो जाता है या संक्षेप हो जाता है। संक्षेपीकरण हो जाता है या संक्षेप हो जाता है, और उसी को हम क्या कहते हैं? समास कहते हैं। क्या कहते हैं? समास कहते हैं या समासिक पद कहते हैं। समास कहते हैं या समासिक पद कहते हैं। यहाँ पे बात को देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा, बातों को सुनिएगा, समझिएगा, देखिएगा। अब यहाँ देखिएगा, जैसे कि आप देखिए चिड़ी मार, क्या है चिड़ी मार? तो आपका विग्रह होगा चिड़ी को मारने वाला। क्या हो जाएगा? चिड़ियों को मारने वाला या चिड़ियों को मारने वाला, ठीक है ना, ठीक है। चिड़ी मार, चिड़ियों को मारने वाला या चिड़ियों को मारने वाला, यानी चिड़ी मार है। अब यहाँ पर देखिएगा को कारक चिन्ह आ गया बीच में, विग्रह करने पर, समास के विग्रह करने पर को कारक चिन्ह आ गया है, और हमने बताया है को कारक चिन्ह किसका होगा? कर्म तत्पुरुष समास के होंगे। किसके होंगे? कर्म तत्पुरुष समास के को कारक चिन्ह होगा। किसका होगा? कर्म तत्पुरुष समास का होगा। जैसे हमने कहा गगन चुंबी, गगन को चूमने वाला, यहाँ देखिएगा को आ गया है। क्या आ गया है? को आ गया है। तो यहाँ आपका क्या है? कर्म तत्पुरुष समास है। जैसे हमने कहा स्वर्ग प्राप्त, स्वर्ग को प्राप्त, स्वर्ग को प्राप्त, स्वर्ग प्राप्त, स्वर्ग को प्राप्त, यानी स्वर्ग को प्राप्त करने वाला हो जाएगा। क्या हो जाएगा? स्वर्ग को प्राप्त करने वाला हो जाएगा। को आ गया है आपका, आ गया है कि नहीं आ गया है? यहाँ देखिएगा, जैसे तिलकुटा, तिल को कूटने वाला या बनाने वाला या बनाया हुआ, यहाँ देखिएगा को आ गया कि नहीं आ गया? आ गया ना। उसके बाद आपका जेब कतरा, जेब को काटने वाला, ठीक है ना, जेब को काटने वाला को आ रहा कि नहीं आ रहा, ठीक है ना। जैसे इसको हटा दीजिए, गलत हो गया ना, ठीक है, बात को समझ गए कि नहीं। आगे देखते हैं, इधर देखिएगा आपका अगला आ गया है कर्ण तत्पुरुष समास। कौन सा आ गया है? कर्ण तत्पुरुष समास। अब इसे समझने का, पढ़ने का प्रयास करते हैं। कर्ण तत्पुरुष समास होता क्या है? कर्ण, कर्ण कारक चिन्ह से, कर्ण कारक चिन्ह से या द्वारा, से के द्वारा, से के द्वारा लोप हो जाने वाला समास ही क्या कहलाता है? कर्ण तत्पुरुष समास कहलाता है। यानी कि फिर से समझिए, बात वही है, यानी कर्ण तत्पुरुष समास का क्या भैया? कारक चिन्ह से या के द्वारा, से या के द्वारा ना, कर्ण से के द्वारा। अब इसका जब एक कारक चिन्ह का लोप हो जाता है, क्या क्या हो जाता है? लोप हो जाता है, तो उसी को हम क्या कहते हैं? कर्ण तत्पुरुष समास कहते हैं। क्या कहते हैं? कर्ण तत्पुरुष समास कहते हैं। कौन सा समास कहते हैं? कर्ण तत्पुरुष समास कहते हैं। जैसे हमने कहा अकाल पीड़ित, क्या कह दिया? अकाल पीड़ित, यानी अकाल से पीड़ित ना, अलगाव का वो साधन का बोध हो रहा है कि नहीं हो रहा? हो रहा बिल्कुल, अलगाव का नहीं, साधन का बोध हो रहा है, यानी अकाल पीड़ित, अकाल से पीड़ित, ठीक है ना। यानी गोबर गणेश, गोबर से निर्मित गणेश, यानी गोबर से बना हुआ गणेश हो जाता है आपका, ठीक है ना। जैसे हमने कहा तुलसीकृत, तुलसी द्वारा कृत, यानी तुलसी द्वारा रचित, ठीक है ना, तुलसी द्वारा रचित क्या कहलाता है? तुलसीकृत कहलाता है। और द्वारा लग गया है आपका क्या है? कर्ण तत्पुरुष समास है। कौन सा समास है? कर्ण तत्पुरुष समास है। जैसे रोग ग्रस्त, रोग से ग्रस्त, किससे ग्रस्त? रोग से ग्रस्त, तो ये आपका क्या हो जाता है? कर्ण तत्पुरुष समास हो जाता है। यानी कर्ण तत्पुरुष समास में जो कारक चिन्ह आएंगे, योजक चिन्ह आएंगे, या से या के द्वारा आएगा या फिर द्वारा आएगा, तो यह कौन सा तत्पुरुष समास हो जाएगा? कर्ण तत्पुरुष समास हो जाएगा। कौन सा तत्पुरुष समास हो जाएगा? कर्ण तत्पुरुष समास हो जाएगा। उम्मीद इतनी बातें आप लोग समझ चुके होंगे। आगे देखिएगा, अगला आपका है, इसे समझते हैं, यानी संप्रदान तत्पुरुष समास। संप्रदान तत्पुरुष समास के हमने योजक चिन्ह बताया है संप्रदान को के लिए, संप्रदान को के लिए, ठीक है ना। और जब हम इसका समास बनाएंगे, विग्रह करेंगे, तो को के लिए बीच में विग्रह करने पर आना चाहिए ना। समासिक जब पदों का विग्रह करेंगे तो को के लिए आना चाहिए, या को आए या के लिए आए, दोनों में से कोई एक आना चाहिए। और दोनों में से कोई एक आएगा तो वह आपका संप्रदान तत्पुरुष समास कहलाएगा। क्या कहलाएगा? संप्रदान तत्पुरुष समास कहलाएगा। जैसे हमने कहा रसोई घर, क्या कहा? रसोई घर, रसोई के लिए घर, के लिए आ गया आपका संप्रदान तत्पुरुष समास है। जैसे हमने कहा डाक गाड़ी, डाक के लिए गाड़ी, के लिए आ गया आपका संप्रदान तत्पुरुष समास है, ठीक है ना। जैसे हमने कहा देशभक्त, देश के लिए भक्त, ठीक है ना, देश के लिए भक्त के लिए आ गया आपका क्या है? संप्रदान तत्पुरुष समास है। जैसे विद्यालय, विद्या के लिए आलय, यानी विद्या के लिए घर, विद्या के लिए क्या हो जाता है? घर हो जाता है, आपका संप्रदान तत्पुरुष समास हो जाए। जैसे गुरु दक्षिणा, क्या होता है? गुरु दक्षिणा, गुरु के लिए दक्षिणा, गुरु के लिए दक्षिणा, तो आपका क्या हो जाता है? संप्रदान तत्पुरुष समास हो जाते हैं। यानी कि समास विग्रह करने पर, समास के विग्रह करने पर जो योजक चिन्ह यानी कि कारक चिन्ह, सॉरी, जो कारक चिन्ह आएंगे बीच में, यानी कारक के जो कारक चिन्ह आएंगे वही आपका तत्पुरुष समास होगा। अगर मान लीजिए कर्म का कारक चिन्ह आ रहा है तो कर्म तत्पुरुष समास होगा, करण का कारक चिन्ह आ रहा है तो करण तत्पुरुष समास होगा, और उसके बाद संप्रदान का आ रहा है तो संप्रदान तत्पुरुष समास होगा, अपादान का आ रहा है तो अपादान तत्पुरुष समास होगा ना। बात को समझ पा रहे होंगे। आगे देखते हैं, अगला आपका है अपादान तत्पुरुष समास। कौन सा है? अपादान तत्पुरुष समास। और अपादान तत्पुरुष समास में आपका होता क्या है? अपादान से अलगाव की स्थिति में या तुलना की स्थिति में। अपादान तत्पुरुष समास, अपादान तत्पुरुष समास क्या है? अपादान तत्पुरुष समास, इसके जो कारक चिन्ह है से है, वो भी अलगाव की स्थिति में। किसकी स्थिति में? अलगाव या तुलना की स्थिति में, अलगाव या तुलना की स्थिति में। जैसे हमने कह दिया, जैसे हमने कह दिया स्वर्ग पतित, स्वर्ग से पतित, स्वर्ग से पतित यानी स्वर्ग से अलग हो रहा। क्या हो रहा? स्वर्ग से अलग हो रहा है ना। धनहीन, धन से हीन, यानी धन से क्या हो रहा भैया? अलग हो रहा, धनहीन हो रहा, अलगाव की स्थिति। ऋण मुक्त यानी कि ऋण मुक्त, ऋण से मुक्त, यानी क्या हो रहा भैया? ऋण से अलग हो जा रहा, ऋण से मुक्त हो जा रहा आदमी, ऋण से ग्रसित था, पैसे से कर्जा हो गए थे तमाम, और उसको देख करके उसने क्या किया? चुकता हो गया, उस आदमी से संबंध क्या हो गया? खत्म हो गया, ठीक है ना। जैसे रोग, रोग मुक्त, रोग से मुक्त क्या होता है? रोग से मुक्त हो जाता है, यानी कि रोग से अलगाव की स्थिति पैदा हो रही है। जैसे पदच्युत ना, पद से च्युत, ठीक है ना, यानी पद से हमने क्या किया? अलग हो गए, दूसरे पद पे चले गए, या उस पद को हमने क्या किया? छोड़ दिया ना। अगला देखिएगा, जैसे हमने कहा भाग्यहीन, यानी कि भाग्य से हीन, क्या भैया? भाग्य से हीन। यहाँ देखिएगा अलगाव की स्थिति पैदा हो रही है, तो वहां कौन सा समास है? अपादान तत्पुरुष समास है। वहां कौन सा समास है? अपादान तत्पुरुष समास है, ठीक है ना। उम्मीद इतनी बातें आपको समझ में आ चुकी होंगी। आगे चलते हैं, चलिए आगे चलते हैं।
उसके बाद देखिएगा आपका अगला आता है संबंध तत्पुरुष समास। क्या आता है? संबंध तत्पुरुष समास आता है। अब संबंध तत्पुरुष समास में जो कारक चिन्ह होते हैं वो क्या होता है भैया? का, की, के, ठीक है ना? का, की, के। जब इनका विग्रह करेंगे तो का, की, के आएगा तो वह कौन सा समास होगा? संबंध तत्पुरुष समास होगा। क्या होगा? संबंध तत्पुरुष समास होगा। और एक दूसरे में क्या बताएगा? संबंध बताएगा, यानी कि पूर्व पद में और उत्तर पद में क्या बताएगा? संबंध बताएगा, ठीक है ना। जैसे हमने कहा राज्ञा पुत्र, यानी कि राजा का पुत्र, ठीक है ना। राज्ञा पुत्र, राजा का पुत्र, यानी पुत्र और राजा में क्या है? संबंध है, ठीक है ना। जैसे राज्ञा पुत्र, ये राजा पुत्र था, ये राज्ञा पुत्र, नहीं, राजा राज्ञा हो गया, ठीक है ना। यानी राजा की आज्ञा क्या हो जाता है? राज्ञा मतलब राजा की आज्ञा, राजा प्लस आज्ञा, ठीक है ना, राजा की आज्ञा। यहाँ देखिएगा की आपका आ गया, क्या आ गया? की आ गया आपका। और अगला आता है इसे अन्नदान, अन्नदान, अन्न का दान, अन्न का क्या किया जाता है? दान किया जाता है, ठीक है ना, ठीक है। अन्नदाता, अन्न का दाता, क्या हो जाता है? अन्नदाता, अन्नदान, अन्न का दाता, अन्न का दाता, अन्न का दान करने वाला, ठीक है ना। ये देखिएगा विद्या अभ्यास, विद्या का अभ्यास का आ गया है, ठीक है, विद्या का अभ्यास आ गया, ठीक है। जैसे प्रजापति, प्रजा का पति, किसका पति भैया? प्रजा का पति, यानी का आ गया, की आ गया, ठीक है ना। जैसे मतदान हमने कह दिया, क्या कह दिया? मतदान, मत का दान, क्या किया जाता है? मत का क्या किया जाता है? दान किया जाता है। मत और दान में क्या होता है? संबंध होता है। यानी कि का की के अगर कहीं आ जाता है तो वह कौन सा समास होता है? संबंध तत्पुरुष समास होता है। कौन समास होता है? संबंध तत्पुरुष समास होता है। अगला देखिएगा, अगला आपका आ गया है अधिकरण तत्पुरुष समास। अधिकरण तत्पुरुष समास में क्या होता है? योजक चिन्ह में और पर का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है? में और पर का प्रयोग, प्रयोग होता है, और वह क्या कहलाता है? अधिकरण तत्पुरुष समास कहलाता है। कौन समास कहलाता है? अधिकरण तत्पुरुष समास कहलाता है। जैसे हमने कहा, जैसे हमने कहा कवि श्रेष्ठ, कवियों में श्रेष्ठ, भैया में प्रयोग कब किया जाता है? या श्रेष्ठ बताने के लिए या अच्छा बताने के लिए, ठीक है ना। श्रेष्ठ बताने के लिए या अच्छा बताने के लिए, कवि श्रेष्ठ, कवियों में श्रेष्ठ, ठीक है ना। जलमग्न, जैसे बहुत आपका अच्छा शब्द है, जल में मग्न, ठीक है ना। और इसमें भी हो जाएगा शोक मग्न, ठीक है ना, शोक में मग्न, किसमें मग्न भैया? शोक में मग्न हो जाएगा, ठीक है ना। स्नेह मग्न, स्नेह में मग्न हो जाएगा, क्या हो जाएगा? स्नेह में मग्न हो जाएगा, में आ जा रहा है, ठीक है ना। जैसे ध्यान मग्न, ध्यान में मग्न, में आ जा रहा है, ठीक है ना। जैसे अन्न, आनंद मग्न, क्या हो जाता है? आनंद मग्न हो जाता है, यानी कि आनंद में मग्न, क्या हो जाता है? आनंद में मग्न, में आ जा रहा है, ठीक है ना। इसमें कौन सा समास होता है? अधिकरण तत्पुरुष समास होता है। में और पर का प्रयोग किया जाता है। किसका? में और पर का प्रयोग किया जाता है। उम्मीद इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ चुकी होंगी। आगे चलते हैं, फिर आगे देखते हैं।
ठीक है ना? ये आखिरी था आपका, क्या था? आखिरी था, ठीक है ना? अब हम जो है दो समास पढ़ चुके हैं, कौन कौन से पढ़ चुके हैं उसे हम देखने का प्रयास करते हैं, ठीक है ना? दो समास हम पढ़ चुके हैं, यानी कि अव्ययीभाव समास, अव्ययीभाव समास और दूसरा आपका तत्पुरुष समास, तत्पुरुष समास। इन दोनों समासों को हम देख चुके हैं, इन दोनों समासों को हम क्या कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं। अब अगला जो समास होगा उसे हम पढ़ने का प्रयास करेंगे। इसके जो दो भेद होते हैं, कर्मधारय और द्विगु, उसे हम पढ़ने का प्रयास करते हैं। आज की क्लास यहीं तक रखते हैं। थैंक यू क्लास, जय हिंद।